तो प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में भिन्न के बारे में जानेंगे, सीखने के बिंदु होंगे। सबसे पहले किसी वस्तु के संदर्भ में भिन्न की समझ को विकसित करना और नंबर दो, किसी वस्तु के बंटवारे की समझ को विकसित करना। नंबर तीन, पूर्ण, आधा, एक तिहाई एवं एक चौथाई की समझ को विकसित करना। नंबर चार, समान एवं असमान भिन्नों की तुलना करना। नंबर पाँच, किसी भिन्न संख्याओं के संक्रियाओं को जैसे जमा, घटा, गुणा एवं भाग को समझना। तो आइए शुरू करते हैं। केक को पांच बराबर भागों में विभाजित करते हैं। इस एक भाग को हम एक बट्टे पाँच कहेंगे। इस प्रकार की संख्या जो एक पूर्ण को व्यक्त करती है, भिन्न अथवा फ्रैक्शन कहलाती है। ये जो बटे की लाइन है, इसे हम विभाजन रेखा कहेंगे। नीचे पाँच ये प्रदर्शित करता है कि एक पूर्ण भाग को कितने भागों में विभाजित किया गया है। इसे हम हर कहेंगे, जिसे हम अंग्रेजी में डिनोमिनेटर कहते हैं, और ऊपर वाले भाग को हम एक पूर्ण भाग में से कितने भाग लिए गए हैं, इसे हम अंश कहेंगे, जिसे हम अंग्रेजी में न्यूमरेटर कहते हैं। आइए इसे हम एक गतिविधि के माध्यम से समझते हैं। इसको हम एक पूर्ण भाग कहेंगे, इसे हम एक बटा दो कहेंगे। इस वृत्ताकार आकृति के तीन भाग करते हैं तो इसे हम कहेंगे एक बटा तीन। और यदि इसे हम थोड़ा सा घुमा दें, इसे हम दो बटे तीन कहेंगे। ये आप देख रहे हैं, यहाँ पे इसे हम एक बटा चार कहेंगे। इसे हम एक चतुर्थांश के रूप में भी जानते हैं या इसे हम एक चौथाई भी कहेंगे। इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे आप देख रहे हैं घुमा देता हूँ तो ये हो गया दो बटा चार या दो चौथाई, या इसे हम कहेंगे दो चतुर्थांश। ये आप देख रहे हैं कि ये तीन बटा चार हो गया, इसे मैं कहूँगा तीन चौथाई या तीन चतुर्थांश। हम इस वृत्ताकार आकृति के पांच भाग करते हैं तो इसे मैं कहूँगा एक बटा पाँच या एक पंचमांश भाग। अब इसके यदि मैं दो भाग यहाँ पे छायांकित ले लेता हूँ तो इसे मैं कहूँगा दो बटा पाँच या इसे मैं कहूँगा दो पंचमांश। इसके बाद यदि मैं तीन भाग को छायांकित ले लेता हूँ, ये आप देख रहे हैं, तो इसे मैं कहूँगा तीन पंचमांश। अब चलिए बात करते हैं एक अन्य गतिविधि की। अब यहाँ पर हम जो वर्ग दिए गए हैं इसको हम आधा करना है, हमें कितने प्रकार से इसको आधा कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे इस तरीके से आप आधा कर देते हैं, या इस तरीके से भी आधा कर सकते हैं, या आपने आधा कर दिया, या फिर इसे आप ऐसा भी आधा कर सकते हैं, या फिर आप इस तरीके से भी आधा कर सकते हैं। अब इन आकृतियों को हमें एक बटा तीन भाग में विभाजित करना है अथवा बांटना है। इन आकृतियों को हम एक बटा तीन भाग में अर्थात एक तिहाई में बांट रहे हैं। हमने इसे एक बटा तीन एक तिहाई में बांट दिए। अब इन आकृतियों को हमें एक चौथाई अर्थात एक चतुर्थांश के रूप में व्यक्त करना है। देखा आपने, हमने इसे एक चौथाई एक चतुर्थांश के रूप में इस प्रकार से व्यक्त कर दिया। तो भिन्न भिन्न आकृतियों को हम इस तरीके से एक बटा दो अर्थात आधा, एक बटा तीन अर्थात एक तिहाई और एक बटा चार अर्थात एक चौथाई अथवा एक चतुर्थांश के रूप में हम विभाजित कर सकते हैं, बांट सकते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं ये हमारा एक पूर्ण भाग है और ये हमारा दो भाग है और यहाँ पे इस पूर्ण भाग के हमने चार भाग कर दिए हैं बराबर, और इसी तरीके से हमने यहाँ पर इसके छः भाग बराबर कर दिए हैं और इसी तरीके से यहाँ पर हमने आठ भाग बराबर बराबर कर दिए हैं। अब चलिए यहाँ पे हम विभिन्न पट्टिकाएं देख रहे हैं। ये एक पूर्ण पट्टिका के रूप में इसे हम एक पूर्ण भाग से प्रदर्शित करते हैं और यहाँ पे दो भागों में प्रदर्शित हो रही है तो एक भाग को हम एक बटा दो के रूप में प्रदर्शित करेंगे। ये पट्टिका तीन भागों में प्रदर्शित हो रही है तो इसका एक भाग एक बटा तीन कहलाएगा और यहाँ पे ये पट्टिका चार भाग में विभाजित हो रही है, इसका एक भाग एक बटा चार के रूप में लिखेंगे। हम सबसे पहले देख रहे हैं एक पूर्ण भाग है, उसके बाद एक बटा दो है, उसके बाद एक बटा तीन है और इसके बाद में एक बटा चार है। जो पूर्ण भाग है वह एक बटा दो से बड़ा दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार से जो एक बटा दो है वह एक बटा तीन से बड़ा दिखाई दे रहा है और एक बटा तीन एक बटा चार से बड़ा दिखाई दे रहा है। जितने अधिक भाग हो जाते हैं जिस वस्तु के तो वह उतनी ही छोटी होती जाती है। गतिविधि के माध्यम से कुछ इस प्रकार से भी समझ सकते हैं। ये आप देख रहे हैं ये एक पूर्ण भाग है। आप मान के चलें कि आपके पास एक रोटी है और इसके यदि हमने एक बटा दो भाग कर दिया तो कुछ इस प्रकार से इसका एक बटा दो भाग होगा। एक बटा तीन भाग इसके कर दिए जाएं तो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगी। और फिर यहाँ पर यदि हम कहें कि एक बटा चार भाग इसके ले लिए जाएं तो ये इस प्रकार से इसके एक बटा चार भाग होंगे। और फिर इसके बाद यदि हम कहें कि एक बटा पाँच भाग इसके ले लिए जाएं तो ये एक बटे पाँच भाग। आप देख रहे हैं कि हम जितना उसके भाग करते जाते हैं उतनी छोटी वह रोटी का टुकड़ा होते जाता है। इसे हम एक और गतिविधि के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पे आपको एक पट्टिका दिखाई दे रही है, ये आपको दिख रहा है ये पट्टिका, इसमें आप पूर्ण एक भाग देख रहे हैं। इसी प्रकार से यहाँ पे आप यहाँ पे एक बटा दो भाग देख रहे हैं, तो इस पट्टिका को मैं इस तरीके से ले लेता हूँ, तो ये आपका एक बटा दो भाग के रूप में हो गई। और फिर इसके बाद यहाँ पर इसके मैं और भाग कर दूँ तो ये जो एक भाग है वह और छोटा हो गया। अब यदि इसके मैं छः भाग में से कोई एक भाग ले लेता हूँ तो ये और छोटा हो गया। और इस तरीके से यहाँ पे यदि मैं ले लेता हूँ एक भाग तो ये और छोटा हो जाएगा। यदि इसके मैं बारह भाग कर देता हूँ तो ये और छोटा हो गया। इस तरीके से ये पट्टिका बहुत छोटे होते चलती है। आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि हम जितने अधिक भाग करेंगे वह वस्तु उतनी ही छोटी होते चलती है। अब हम एक प्रश्न को सरल करते हैं। दिए गए भिन्नों के अनुसार आकृतियों को हमें छायांकित करना है। तो पहले आप देख रहे हैं यहाँ पे एक बटा चार है, तो यहाँ एक बटे चार से तात्पर्य चार में से एक भाग को हमें छायांकित करना है। तो हम यहाँ पे कोई एक भाग को यहाँ पे छायांकित कर देते हैं। अगली आकृति में आप देख रहे हैं इसे तीन बटे चार भाग को छायांकित करना है, तो हम तीन बटे चार भाग को छायांकित कर देते हैं। चार में से किसी तीन को हमें छायांकित करना है, तो आप यहाँ पे चार में से तीन को छायांकित कर देंगे इस तरीके से। ये आप देख रहे हैं इसको हमने तीन बटे चार के रूप में छायांकित कर दिया। अगली आकृति देख रहे हैं जिसमें एक बटा चार छायांकित करना है, तो एक भाग को हम यहाँ पे छायांकित कर देते हैं इस तरीके से। तो आपने देखा कि ये हमने एक भाग को छायांकित कर दिया है। और इसी तरीके से यहाँ पे हम अगली आकृति में देख रहे हैं कि तीन बटे चार भाग को छायांकित करना है, तो इसमें से हम तीन बटे चार अर्थात तीन भागों को छायांकित कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं पहला भाग, फिर यहाँ दूसरा भाग और ये हमारा तीसरा भाग। इस तरीके से तीन बटे चार भाग को छायांकित कर दिया। अगली आकृति में एक बटा दो भाग को छायांकित करना है। अब यहाँ एक बटे दो कंफ्यूजन होता है कि यहाँ पे चार भाग दिए गए हैं, नीचे चार नहीं दिया गया है। तो हम यहाँ पे ऐसा करते हैं कि दो का गुणा कर देते हैं, तो ऊपर भी दो का गुणा करना होगा तो दो बटा चार हो जाएगा। इसका अर्थ ये है कि चार में से किसी दो भाग को हम छायांकित करेंगे, तो यहाँ पे हम किसी दो भाग को छायांकित कर लेते हैं। हमने एक बटा दो भाग को छायांकित कर दिया। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि चार में से चार भाग को छायांकित करना है, तो चार में से चार अर्थात पूरे भाग को हम छायांकित कर दें। इस प्रकार से ये हमारे दिए गए कथन के अनुसार हमने भागों को छायांकित कर लिया। अब यहाँ पे कुछ वृत्ताकार आकृतियाँ और शेष हैं, जिसमें से तीन बटा चार अर्थात यहाँ पे चार में से किसी तीन भाग को हम यहाँ पे छायांकित कर देते हैं। ये प्रदर्शित करता है तीन बटा चार को। इस तरीके से हम अगले एक बटा दो, यहाँ पुनः उसी प्रकार का प्रश्न है, अर्थात दो बटे चार के रूप में लेकर चलते हैं। तो इसके किसी दो भागों को हम छायांकित कर देते हैं। इस प्रकार से हम भिन्न भिन्न आकृतियों को कथन के अनुसार हम छायांकित कर लेते हैं। अब आइए एक प्रश्न सरल करते हैं। यहाँ पे दिए गए भिन्न के अनुसार हमें आकृति को रंग भरना है। सबसे पहला भिन्न हमारे पास इस आकृति में एक बटा छः है, तो हम छः में से एक भाग को रंग कर देते हैं। अब दूसरी आकृति देख रहे हैं बच्चों, तो यहाँ पे हमें आठ में से पाँच भाग को रंग करना है, तो यहाँ हम पाँच भाग को रंग कर देते हैं। कार से आपने देखा कि आठ में से किन्हीं पाँच भागों को रंग करना था। इसके बाद यहाँ पे अगला जो भिन्न है वह है तीन बटा छः, तो छः में से कोई तीन भाग को हमें रंगना है। यहाँ पे इस आकृति में हमने तीन बटा छः भाग को रंग दिया। अगली आकृति में हम देख रहे हैं वृत्ताकार आकृति में छः में से पाँच भाग को रंगना है, तो जो ऊपर दिए गए हैं उतने भागों को हम रंग करेंगे। इस प्रकार देखा आपने कि जो दिए गए भिन्न थे उसके अनुसार हमने इन आकृतियों को रंग दिया। अब हम तुल्य भिन्न को समझते हैं। तुल्य भिन्न से तात्पर्य क्या है? यहाँ पे हम एक क्रियाकलाप करते हैं। यहाँ पे दो भाग दिखाई दे रहे हैं इस पट्टिका के, यहाँ पर चार भाग दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे छह भाग दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे आपको आठ भाग दिखाई दे रहे हैं और इस तरीके से यहाँ पे आपके कुल बारह भाग दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं, यदि इसमें हम एक बटा दो लेकर चलते हैं तो ये एक बटा दो इस तरीके से भाग दिखाई देता है। अब यहाँ पे यदि हमने इसका आधा भाग को रंग कर दिए तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये दो बटा चार के बराबर है। और फिर यदि आपने इसके आधा भाग को रंग दिया तो ये आप देखते हैं कि यहाँ पे तीन बटा छः के बराबर हो गया। और इसी तरीके से यहाँ पे यदि हम आगे की ओर पट्टिका लेते हैं तो यहाँ पे चार बटा आठ के रूप में छायांकित हो गया। और फिर आप देखते हैं यहाँ पे यदि हम इसके बारह में से आधे भाग अर्थात छः को छायांकित करते हैं, कलर कर देते हैं तो छः बटे बारह के रूप में ये प्रदर्शित हो जाता है। तो इस प्रकार से आप इसमें समझ पाते हैं कि अभी हमने जो गतिविधि देखा था उसके अनुसार हम ये कह सकते हैं कि ये एक पूर्ण भाग है, यहाँ पे एक बटा दो भाग है और ये दो बटा चार है और तीन बटे छः है, ये चार बटा आठ है और ये छः बटे बारह है। तो क्या ये सभी आपस में बराबर हैं? तो देखते हैं हम कि ये सभी आपस में कैसे बराबर हो सकते हैं। ये इसके बराबर है तो इसको हम यदि देखते हैं एक बटा दो बराबर दो बटे चार, ठीक। और यहाँ पे इसको देखते हैं तो ये तीन बटा छः लिखेंगे और इसे देखते हैं तो ये लिखेंगे हम चार बटे आठ और इसे देखते हैं ये छः बटे बारह।
अब ये क्या सभी आपस में बराबर हैं? इसके लिए हम इसको कैंसिल करते हैं, दो से आप भाग देते हैं तो एक बटा दो आ जाएगा। तीन का पहाड़ा पढ़ते हैं, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, और यहाँ पे चार का पहाड़ा पढ़ेंगे, चार एकम चार, चार दूनी आठ, और इस तरीके से यहाँ पे कैंसिल करते हैं, छः एकम छः और छः दूनी बारह। तो कुल मिला के ये सभी एक बटा दो के बराबर हमें प्राप्त हो जाते हैं। इस तरीके से ये हम कह सकते हैं कि ये सभी भिन्न तुल्य हैं। तुल्य अथवा सामान्य भिन्न पर आधारित कुछ प्रश्नों को अभ्यास करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं रंग भरना है तो दो तुल्य भिन्न दिए गए हैं, एक बटा दो और पाँच बटा दस। तो यहाँ पे एक बटा दो अर्थात दो में से एक भाग को हम इस प्रकार से रंग भर देंगे। आप यहाँ पे देख रहे हैं इस प्रकार से हमने इसको रंग भर दिया और इसी तरीके से यहाँ पर दस में से पाँच भाग को रंग भर देते हैं तो ये हमारा तुल्य भिन्न होगा। तो देखिए आप चाहें तो इस तरीके से रंग भर सकते हैं। इस प्रकार से देखा बच्चों आपने किसी पांच भागों को हमने रंग भर दिया तो ये होगा हमारा भिन्न पाँच बटा दस। तो इस प्रकार से एक बटा दो बराबर है पाँच बटा दस। आइए दूसरा प्रश्न सरल करते हैं जिसमें हम देख रहे हैं कि हमारे पास भिन्न एक बटा तीन बराबर दो बटा छः, ये तुल्य भिन्न है। तो इसमें एक बटा तीन अर्थात तीन में से एक भाग को रंग भरना है, एक भाग को हमने रंग भर दिया। इसी तरीके से पे हम छः में से दो भाग को रंग भर देते हैं। यहाँ पे आप एक भाग ये ले सकते हैं और दूसरा भाग ये इस प्रकार से ले सकते हैं। ये होगा एक बटा तीन बराबर दो बटा छः। तो इस प्रकार से हम तुल्य भिन्न को रंग भरने के द्वारा भी प्रदर्शित कर सकते हैं। आइए अब तीसरा प्रश्न यहाँ पे देख रहे हैं। तो इस प्रश्न में आप देख रहे हैं भिन्न हमें ज्ञात है एक बटा पाँच बराबर है दो बटा दस। तो ये तुल्य भिन्न हमें ज्ञात है, इसमें हमें रंग भरना है। ये हमने रंग भर दिया। अब हम दस में से किसी दो भाग में रंग भर देते हैं। तो यहाँ पे एक आप इस भाग को रंग भर दें, इस भाग को रंग भर दें। इस प्रकार से एक बटा पाँच बराबर है दो बटा दस। यहाँ पे चौथे प्रश्न में आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास तीन भाग दिए गए हैं और यहाँ पे कुल हमें छः भाग यहाँ पे ज्ञात हैं। दो बटे तीन बराबर है चार बटा छः के। इसमें तीन में से दो भागों को हमें रंग भरना है इस प्रकार से, और यहाँ पे छः में से चार भागों को रंग करना है। तो ये तो इस प्रकार हम ये भिन्न तुल्य भिन्न को दो बटा तीन बराबर चार बटे छः को रंग भरकर प्रदर्शित कर सकते हैं। आइए हम एक अन्य प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे समान भिन्न अथवा तुल्य भिन्न पर आधारित इन प्रश्नों पर ध्यान दें। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है पहला प्रश्न, दो यहाँ पे पट्टिकाएं बनी हुई हैं जिसमें यहाँ पे कुछ भाग में कलर दिख रहा दिखाई दे रहा है और यहाँ पे अलग-अलग प्रश्नों में आप देख रहे हैं कि रिक्त स्थानों की पूर्ति हमें करना है। पहला प्रश्न है, आप देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे दो भाग में से एक भाग को कलर किया गया है, तो इसके लिए इसका हम भिन्न के रूप में इस प्रकार से लिखेंगे, इसे लिखेंगे एक बटा दो। इसके बाद हम देख रहे हैं उसके नीचे वाली पट्टिका में दस भाग दिए गए हैं, जिसमें से पांच भाग यहाँ पे छायांकित हैं। तो पांच भाग छायांकित है तो इसे हम लिखेंगे पाँच बटा दस। से आप देख रहे हैं कि ये आधा भाग और ये आधा भाग दोनों छायांकित है। इसका तात्पर्य यह है कि एक बटा दो भाग पाँच बटे दस भाग के बराबर होगा। दूसरा प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे पट्टिका में तीन भाग में से एक भाग को छायांकित किया गया है, तो इसके अनुसार यहाँ पे एक भाग को छायांकित किया गया है कितने भागों में, तो यहाँ पे नीचे आ जाएगा तीन। और इसी तरीके से यहाँ पे हम देख रहे हैं कि छह यहाँ पे कुल भाग हैं, जिसमें से दो भाग को छायांकित किया गया है, तो यहाँ हम लिख देंगे दो। इसी प्रकार तीसरा प्रश्न देख रहे हैं जिसमें पांच भाग हैं कुल और उसमें से दो भाग छायांकित है, तो यहाँ ऊपर लिखेंगे हम दो, तो यह भिन्न होगा दो बट्टा पाँच। इसी तरीके से यहाँ पे हम कुल दस भाग देख रहे हैं, दस भाग में से आप देख रहे हैं यहाँ पे चार भाग छायांकित हैं, तो ये होगा भिन्न चार बटा दस। तो दो बटा पाँच बराबर है चार बटा दस, क्योंकि ये बराबर बराबर भाग छायांकित हैं। इसका तात्पर्य है कि ये भिन्न आपस में बराबर हैं, तुल्य हैं, समान हैं। आइए चौथा प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे चार भाग में से कुल तीन भाग छायांकित है, तो इसे हम लिखेंगे तीन बटा चार। और इसी तरीके से यहाँ पर कुल आठ भाग हैं, जिसमें से छह भाग छायांकित है, तो इसे लिखेंगे हम छह बटा आठ। तो बच्चों देखा आपने किस प्रकार से हमने समान अथवा तुल्य भिन्न को प्रदर्शित किया है। अब हम समान हर वाले भिन्नों के योग की संक्रिया को समझते हैं। तो इस प्रकार के भिन्न जिसमें हर समान होते हैं उनको किस प्रकार से योग किया जाता है, यहाँ हम बोर्ड में तीन उदाहरण देख रहे हैं और इसको हम एक गतिविधि के माध्यम से भी समझेंगे। आप देख रहे हैं पहला प्रश्न यहाँ पे दो छायांकित भाग हैं, जिसमें से एक लाल रंग का और एक पीले रंग का छायांकित भाग हमें ज्ञात है। एक बटे तीन में दूसरे भिन्न एक बटे तीन का योग करना है, तो यहाँ पे हम छायांकित भागों को देखकर भी इसका आंसर निकाल सकते हैं, या आप इस तरीके से एक छोटा सा हम यहाँ पे आपको गतिविधि बता रहे हैं जिसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक छायांकित भाग है। हम इस छायांकित भाग को इस तरीके से आगे की ओर बढ़ाते हैं तो हम देखते हैं दो छायांकित भाग हो जाते हैं। तो इस प्रकार से इस भिन्न को हम दो बटा तीन पढ़ेंगे। मान हर है तो यहाँ बटे में तीन आएगा ही, और इन दोनों संख्याओं को हम जोड़ देते हैं और इस प्रकार से हम इस भिन्न का जो योग है दो बटे तीन प्राप्त कर लेते हैं। तो यह दो भाग छायांकित है तीन भाग में। तो दूसरा प्रश्न हमें ज्ञात है, यहाँ पे हमें एक बटे पाँच में दूसरे भिन्न दो बटे पाँच का योग करना है। एक बटे पाँच भाग यहाँ पे आप देख रहे हैं छायांकित है। हम इसके दो भाग और छायांकित कर लेते हैं। तो ये आप देख रहे हैं कि ये दूसरा भाग और ये तीसरा भाग। तो इस प्रकार से हमने तीन भाग को छायांकित कर लिया। एक बटे पाँच भाग में दो बटे पाँच भाग को योग कर देते हैं भिन्न का, तो हमें प्राप्त होता है तीन बटा पाँच के बराबर। तो इस प्रकार से हम चित्र अथवा गतिविधि के माध्यम से भी भिन्नों का योग कर सकते हैं। यहाँ पे तीसरा प्रश्न आप देख रहे हैं, एक पट्टिका दिखाई दे रही है जिसमें कि कुल छः भाग हैं और हमें भिन्न तीन बटे छः में दो बटे छः का योग करना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे छः में से कुल कितने भाग छायांकित हैं उसको ऊपर लिख देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे पाँच और नीचे कितने भाग हैं, कुल छः। तो इस प्रकार से इसका योगफल पाँच बटे छः होगा। तो इस प्रकार हमने देखा कि समान हर वाले भिन्नों का योगफल कितनी आसानी से ज्ञात हो सकता है। अब आइए यहाँ पे समान हर वाले कुछ भिन्नों का योग करते हैं, जिसमें पहला प्रश्न आप देख रहे हैं एक बटा तीन धन दो बटा तीन। तो इसे हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। यहाँ पे हम बटे की लाइन लिखें, समान हर आपको दिखाई दे रहे हैं तीन, यहाँ हम नीचे लिख दें तीन और ऊपर के जो अंश में संख्याएं दी गई हैं उनको हम सीधा जोड़ के लिख दें एक धन दो। अब इसका योग करें, यहाँ पे तीन बटा तीन हो जाएगा और इस प्रकार से इसको कैंसिल करने पर यहाँ पे शेष हमें एक प्राप्त होगा। दूसरा प्रश्न देख रहे हैं आप, पाँच बटे दो में तीन बटे दो भिन्न का योग करना है, जिसमें हर में समान संख्या दी गई है। तो यहाँ पे दो समान संख्या के रूप में है तो दो लिख देते हैं। अब हम ऊपर के जो अंश में संख्याएँ दी गई हैं उसको जोड़ देते हैं तो पाँच धन तीन लिखेंगे और इस प्रकार से पाँच और तीन का योग करते हैं तो पाँच और तीन का योग करने पर हमें आठ प्राप्त होता है, बटे दो प्राप्त होता है। दो से हम भाग देते हैं, दो एकम दो और दो चौ आठ। इस प्रकार से इसे हम लिख देते हैं चार बटा एक। तो तीसरा प्रश्न है सात बटे छः में पाँच बट पाँच बटा छः का योग करना है। तो यहाँ पे हम समान हर देख रहे हैं, छः दिखाई दे रहा है, तो इस प्रकार से हम छः लिखेंगे और ऊपर के अंश में जो संख्याएँ दी गई हैं उसको हम योग कर देते हैं। सात और पाँच बारह प्राप्त होगा, बटा छः लिखेंगे, छः एकम छः और छः दूनी बारह कैंसिल करने पर प्राप्त होगा दो बटा एक। चौथे प्रश्न में आप देख रहे हैं एक बटा पाँच में दो बटा पाँच का योग करना है, तो यहाँ पर भी समान हर हमें दिखाई दे रहा है पाँच और इस तरीके से यहाँ पे अंश में जो संख्याएँ दी गई हैं उनका योग कर देते हैं, तीन बटा पाँच हमें प्राप्त हो जाता है। तो देखा आपने कितनी आसानी से हमने जो समान हर थे उन भिन्नों का योग कर दिया।
अब हम यहाँ पर असमान हर वाले भिन्नों का योग ज्ञात करना सीखेंगे। देख रहे हैं इस भिन्न में दो बटा तीन है और यहाँ पर एक बटा चार है। इसे हम दो तरीके से सरल कर सकते हैं। तो पहला तरीका ये हो सकता है कि हम इसके हर को समान बना दें। पहले चार का गुणा इसमें कर देते हैं तो दो बटा तीन गुणित चार बटे चार लिखेंगे। हमने यदि नीचे गुणा किया तो ऊपर भी गुणा करना होगा और इसी प्रकार से यहाँ पे धन का चिन्ह लगाएंगे और यहाँ से इस तीन का गुणा इस चार में करके लिखेंगे तो एक बटे चार गुणित तीन लिखेंगे और ऊपर भी तीन का गुणा करेंगे। अब इसके बाद हम इसे सरल कर लेते हैं तो ये होगा दो चक्र आठ और तीन चौ बारह और इसी तरीके से यहाँ पे तीन एकम तीन बटे चार तिया बारह। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे दो समान हर हमें प्राप्त हो जाते हैं। अब इसमें हर हम बारह लिखते हैं जबकि समान है और ऊपर के अंश को जो संख्याएं दी गई हैं उनका योग कर देते हैं तो आठ और तीन ग्यारह हमें प्राप्त हो जाता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि ये ग्यारह बटे बारह इसका आंसर हमें मिल जाता है। आइए इसको हल करने का एक दूसरा तरीका भी देखते हैं। तो यहाँ पर हमें तीन और चार का एलसीएम लेना होगा। तो तीन और चार का एलसीएम इस प्रकार से देते हैं तो तीन एकम तीन और यहाँ पे फिर चार का भाग देते हैं तो चार एकम चार। तो इस तरीके से तीन गुणित चार इसका एलसीएम होगा बारह। तो यहाँ हम बारह लिख देते हैं और तीन का भाग देते हैं, चार बार जाता है, चार का दो में गुणा करते हैं, चार दूनी आठ होगा। अब यहाँ पे धन का चिन्ह लगा दें और चार का भाग बारह में दें तो चार का पहाड़ा पढ़ते हैं, तीन बार चला जाता है भाग, तीन का गुणा एक में हम कर देते हैं। इस प्रकार तीन का एक में गुणा करने पर तीन प्राप्त हो जाता है और आठ और तीन ग्यारह बटे बारह लिखा जा सकता है। तो इस तरीके से हम भिन्नों का योग कर सकते हैं जबकि उनके हर असमान है। आइए एक और उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर हमें भिन्न ज्ञात है दो बटा तीन और एक बटा दो, दोनों भिन्नों का योग करना है जबकि इनके हर असमान है। यहाँ पर तीन ज्ञात है, यहाँ पर दो। यदि हम दोनों हर को समान बनाएं तब हम दो बटा तीन पहले लिखते हैं और इस दो का गुणा कर देते हैं अंश और हर में, बीच में धन का चिन्ह लिखेंगे। अब यहाँ पे अगला भिन्न है एक बटा दो, इस तीन का गुणा इसमें कर देते हैं तो तीन का गुणा अंश और हर में करने पर यहाँ हम पाते हैं कि दो का दो में गुणा होके चार प्राप्त होगा, तीन का दो में गुणा होके छः प्राप्त होगा। इसी तरीके से धन का चिन्ह लगाएंगे, तीन का एक में गुणा होगा तीन होगा, दो तिया छः प्राप्त होगा। इस तरीके से आप देख रहे हैं कि यहाँ पर समान हर हमें प्राप्त हो जाते हैं, छः मिल जाते हैं। और यहाँ पे अंश की संख्याओं को वैसे ही हम योग कर देते हैं तो चार और तीन सात बटा छः इस भिन्न का योग प्राप्त होता है। अब हम समान हर वाले भिन्नों को घटाना सीखेंगे। आप यहाँ पे देख रहे हैं एक आकृति दिख रही है, वृत्ताकार आकृति में पाँच बटा आठ भाग छायांकित हैं। इसमें से हमें दो बटा आठ भाग को कम करना है, घटाना है। आइए एक छोटा सा क्रियाकलाप हम देखते हैं। ये आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे पांच भाग यहाँ पे छायांकित दिखाई दे रहे हैं। इसमें से ये आप देख रहे हैं पाँच बटा आठ भाग हैं और यदि हम दो भाग को कम कर देते हैं तो दो भाग को कम करने पर आप देखते हैं ये पहला भाग हमने कम किया है और इसी तरीके से हमने ये दूसरा भाग कम किया। तो देखा आपने यहाँ पर हमें तीन भाग प्राप्त हो जाते हैं। तो तीन भाग प्राप्त होते हैं, यही हमारा हल होगा। यहाँ पे जब समान हर हमें ज्ञात हैं तो इसका जो हर है वह उभयनिष्ठ होगा, आठ लिखा जाएगा। उभयनिष्ठ हर को हम लिख देते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे अंश हमारे पास है पाँच और यहाँ पे है दो और बीच में यहाँ पे घटा का चिन्ह लगा देते हैं। पाँच में से दो को कम करेंगे तो जैसे ही हमने पाँच में से दो को कम किया तो तीन बटा आठ हमें प्राप्त हो जाता है। इसी प्रकार से यहाँ पे एक अगला प्रश्न आप देख रहे हैं। इस पट्टिका में तीन भाग छायांकित हैं, तीन बटा पाँच भाग इस भिन्न को पढ़ा जा रहा है। अब इसके बाद इसमें से एक भाग को कम करना है तो एक भाग को जब हम कम करते हैं तो हम देखते हैं कि इसका जो हर है वह हमें प्राप्त होता है पाँच, क्योंकि यह समान हर के रूप में है। अब यहाँ पे जो अंश में संख्याएं दी गई हैं तीन और एक, और इसमें बीच में ऋण का चिन्ह है तो ऋण का चिन्ह लगा देते हैं। तीन में से एक को कम करते हैं तो हमें प्राप्त होगा दो, इसे लिखेंगे हम दो बटा पाँच। तो इस प्रकार से यदि हम यहाँ से एक को कम कर देते हैं तो दो भाग हमें बचते हैं, दो बटा पाँच से लिखा जाएगा। तो इस प्रकार हमने इस सेशन में सीखा कि भिन्न किसे कहते हैं, भिन्नों का बंटवारा करना, भिन्नों के समान और असमान भिन्नों को समझना और इसके साथ साथ हमने सीखा कि किस प्रकार भिन्नों की संख्याओं की संक्रियाओं जैसे जोड़ना और घटाना। तो आप इन प्रश्नों का अभ्यास करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।